नमस्कार, Your Money Diwali special में आपका स्वागत है। मैं हूं कविता थपलियाल। जीवन में बढ़ती उम्र के साथ जिम्मेदारियां भी बढ़ जाती हैं और बढ़ती जिम्मेदारियों को देखते हुए इंश्योरेंस कराना भी बड़ी जरूरत बन जाता है। इंश्योरेंस न केवल आपको और आपके अपनों को सुरक्षा देता है बल्कि आपको वित्तीय सक्षम भी बनाता है। तो दिवाली के इस शुभ अवसर पर हम आपको बताएंगे कि Financial Planning में निवेश के साथ इंश्योरेंस की कितनी अहम भूमिका है। और ये बताने के लिए आज मेरे साथ है डायरेक्ट ट्रांसेंड कंसल्टेंसी के कार्तिक झवेरी और Roongta Securities के Harshvardhan Roonga. आप दोनों का ही शो पर स्वागत है। इंश्योरेंस पॉलिसी में सबसे अहम होता है लाइफ कवर लेना, जिसे हम टर्म प्लान भी कहते हैं, और अक्सर लोग इसे Investment के नजरिए से देखते हैं और गलत पॉलिसी ले लेते हैं। लेकिन ये गलती आपसे फिर ना हो, इसके लिए चर्चा की शुरुआत करते हैं यहाँ पर टर्म प्लान के महत्व के साथ ही। तो हर्ष, सबसे पहले समझना चाहेंगे कि टर्म प्लान लेना कितना जरूरी होता है।
वेल, कविता, हम अगर समझें कि टर्म प्लान है क्या, तो ये ज़रूरी है कि पहले हम इंश्योरेंस के रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर कर लें।
बिल्कुल।
मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। एक गांव है जिसमें अबाउट थाउजेंड पीपल, हज़ार लोग रहते हैं। हर साल देखा गया है कि करीबन दस लोगों की डेथ हो जाती है उस गांव में।
जी।
उनके परिवार को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है क्योंकि फाइनेंशियली जो अर्निंग मेंबर है वो नहीं रहे हैं। और ये भी अनुमान लगाया जाता है कि हर परिवार के पास अगर एक लाख रुपए हो, उदाहरण है ये, अगर एक लाख रुपए हो तो उनका उनके जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है वो नहीं रहेंगी।
बिल्कुल।
सो यही चीज़ को देखते हुए गांव के सरपंच अगर डिसाइड करते हैं, क्योंकि ये नहीं मालूम कि किन दस लोगों की डेथ होने वाली है, सो वो कहते हैं कि जो हज़ार लोग हैं, हर इंसान अगर हज़ार रुपया साल के पहले ही जमा कर दें तो उनके पास एक दस लाख का कॉर्पस बन जाएगा पंचायत के पास। अगर जो भी दस आदमियों की डेथ होती है उनके परिवार को उसी कॉर्पस में से एक एक लाख रुपया दे दिया जाता है।
बिल्कुल।
सो अगर हम यही अरेंजमेंट देखें, सो इसमें जो हज़ार रुपया है वो एक प्रीमियम हो गया।
बिल्कुल।
पंचायत जो है वो इंश्योरेंस कंपनी हो गई। जो हज़ार लोग हैं जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वो हो गए पॉलिसी होल्डर्स।
जी।
और जिनकी डेथ होती है, जो टेन जो दस लोग हैं जिनकी डेथ होती है वो हो गए जो उनको बेनिफिट्स मिलते हैं।
हम्म, हम्म।
और जो दस लोग के दस लोगों की जो डेथ हो रही है आउट ऑफ वन थाउजेंड पीपल, वो हो गया मोर्टेलिटी रेट।
बिल्कुल।
सो ये हो गया एक सिंपल अरेंजमेंट ऑफ इंश्योरेंस। Now इसी प्रकार टर्म इंश्योरेंस की हम बात करें, दिस इज यही एक बेस है, यही कॉन्सेप्ट इंश्योरेंस का है कि हर इंसान जो पूरी ऑल ओवर द कंट्री जो इंश्योरेंस कंपनीज अपनी पॉलिसीज बेचती हैं, if all people buy that policy, और जिनकी भी अगर कुछ हो जाता है तो उन्हें उनके परिवार को रुपए दिए जाते हैं फ्रॉम that collection.
बिल्कुल। ठीक है।
अगर दस, यही उदाहरण में अगर दस लोगों से ज़्यादा डेथ हो गई किसी की तो पंचायत को लॉस होता है, तो इंश्योरेंस कंपनी को लॉस हो रहा है। और अगर दस लोगों से कम अगर लोगों की डेथ होती है तो प्रॉफिट होती है, तो जो इंश्योरेंस कंपनी रखती है। तो यही एक सिस्टम है, इस यही एक तरीका है एक प्योर इंश्योरेंस का। अगर किसी इंसान को अपना रियल रिस्क कवर करना है तो उन्हें टर्म पॉलिसी लेना ज़रूरी है अपने पोर्टफोलियो में।
हम्म, कार्तिक, तो यहाँ पे तो हमने टर्म प्लान का महत्व समझ लिया, लेकिन अगर किसी को टर्म प्लान लेना हो तो कैसे लेना चाहिए और ऑनलाइन टर्म प्लान का चलन आजकल बढ़ता जा रहा है, आपको क्या लगता है किस तरह से टर्म प्लान लेने का प्रोसीजर होता है और क्या लेना चाहिए?
देखिए, मुख्य तो दो ही तरीके होते हैं, जैसे कि हम सब जानते हैं कि एक तो होता है जो आप ट्रेडिशनल रूट जो एजेंट के ज़रिए हम खरीद सकते हैं, और दूसरा ऑब्वियसली ऑनलाइन रूट है। ऑनलाइन रूट में बहुत सारे फ़ायदे हैं कि आप डायरेक्टली एज अ ग्राहक आप सीधा सीधा कंपनी से खरीद रहे हैं, तो सीधा सीधा खरीदने का बहुत सारा फ़ायदा होता है। बीच में जितना भी डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट होता है, जितने भी एसोसिएटेड कॉस्ट होते हैं, जो भी मार्जिन वगैरह होते हैं, वो सारे कम हो जाते हैं और इसी वजह से आपको टर्म प्लान बहुत ही सस्ते दाम पे मिलता है। Uh, कुछ ऐसी कंपनीज भी हैं जहाँ पे अगर आप कंपैरिजन करें तो ऑनलाइन का जो प्रीमियम होगा, समझिए 10 लाख के लिए अगर ऑनलाइन का प्रीमियम करीब साढ़े तीन या चार हज़ार है, अगर वही चीज़ अगर आप एजेंट से लेते हैं तो साढ़े पाँच या छः हज़ार में मिलेगी। ये एक उदाहरण के तौर पर कुछ नंबर्स हैं। तो नेचुरली क्योंकि एजेंट आपको सर्विस दे रहा है तो वो सर्विसिंग कॉस्ट वगैरह सब उस पर लग जाते हैं। पर एक बार आप निश्चित कर लेते हैं कि आप ऑनलाइन का रूट ले लीजिए, उसके बाद में जो भी आप रकम चुन रहे हैं, जो भी सम अश्योर्ड की रकम चुन रहे हैं, उसके बेसिस पे जो भी कंपनी की गाइडलाइंस होंगी अंडरराइटिंग वगैरह की, उस प्रकार से आपको मेडिकल टेस्ट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा, ये सब डिसाइड होता है। और उसके बाद कंपनी ही आपको गाइड देती है, one by one step by step आपको गाइडेंस देती है और आपका टर्म प्लान आपके पास इशू हो जाता है। सो ब्रॉडली तरीका बड़ा आसान है, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कीजिए और फिर उसके बाद कंपनी टेक ओवर कर लेगी और वो स्टेप बाय स्टेप आपको गाइडेंस देती रहेगी।
हम्म। कितने का टर्म प्लान लेना चाहिए, उसे कैलकुलेट करने का क्या तरीका है?
देखिए, तरीका ये है कि जो जितना आपका एसेट गैप है, यानी कि जो एसेट का अंतर है, जो संपत्ति का अंतर है, ये कैसे पता चलता है? समझिए अगर आपका मंथली एक्सपेंडिचर पच्चीस हज़ार रुपया है तो साल का हो गया तीन लाख रुपया, तो अगर तीस लाख रुपया मैं डिपॉजिट में डालूँ तो मुझे दस परसेंट के हिसाब से तीन लाख रुपया मिल जाएगा।
बिल्कुल
इन्फ्लेशन जोड़ लो तो इस अमाउंट को दुगना या तीन गुना कर लो, समझिए नब्बे लाख कर दीजिए। अब अगर नब्बे लाख मेरी इंश्योरेंस रिक्वायरमेंट बनता है तो उसके अगेंस्ट में मेरे पास कितनी संपत्ति है ऑलरेडी। समझिए मैंने जो भी Investment किया है, फिक्स डिपॉजिट किया, अपने घर को हटा दो, अपने जेवरात को हटा दो, अपने घर, फैक्ट्री, ऑफिस, वो सब हटा दीजिए। उसके बाद जो पैसा बचता है वो आपकी संपत्ति। तो ये नब्बे लाख में से अपनी संपत्ति हटा दीजिए, समझिए वो बीस लाख की है, तो 90 माइनस ट्वेंटी तो 70 इज द आंसर. तो 70 के आपको टर्म इंश्योरेंस चाहिए।
बिल्कुल।
साथ ही साथ अगर आपके पास कोई लोन्स हो या होम लोन्स ले रखी हो, कोई कार लोन्स ले रखी हो, तो उसका बर्डन आपके फैमिली पे ना जाए, कुछ अनफॉर्चुनेट हो जाए या आपकी मृत्यु हो जाती है, ऐसा कुछ होता है तो, तो वो सारा बेनिफिट जो है इंश्योरेंस कंपनी देगी, वो सीधा सीधा आपके लोन्स चुका देगी।
जी।
तो एक तो अपना एसेट गैप कवर कीजिए और दूसरे जो इतनी अपनी लाइबिलिटीज है वो कवर कर सकते हैं आप।
बिल्कुल, ये तो बात हुई प्योर टर्म प्लान की, लेकिन हर्ष, एंडोमेंट प्लान्स लोग ले लेते हैं टर्म प्लान समझकर, गलती से कई बार हमने देखा ऐसे केसेस सामने आए हैं। तो एंडोमेंट प्लान, एक तो सबसे पहली बात समझना चाहेंगे होता क्या है और बेहतर क्या है, टर्म प्लान लेना या एंडोमेंट प्लान लेना?
देखिए, अगर हम यही एग्जाम्पल जो हमने अभी बात की थी, विलेज की बात जो की थी, इसमें पंचायत एक और ऑप्शन दे देता है आपको कि अगर डेथ नहीं होती है तो जो आपने हज़ार रुपया भरा है वो दस साल बाद हम आपको जो आपने दस हज़ार रुपया भरे हैं हम आपको उसके साथ में थोड़ा प्रॉफिट मिला के वापस भी कर देंगे आपके।
जी
तो ये जो एलिमेंट है जिसमें रिस्क कवर एक एलिमेंट हो गया और प्लस एक सेविंग्स एलिमेंट हो गया कि अगर नहीं कुछ होता है तो हमें कितना पैसे वापस मिलेंगे। तो अगर यही एग्जाम्पल हम देखें तो इसमें जो सेविंग्स एलिमेंट अगर हम ऐड कर दें तो वो हो गया एंडाउमेंट पॉलिसी। अब एंडाउमेंट, ये तो हम एकदम बेसिक्स की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर रियलिटी में हम देखें तो बहुत सारे कॉम्बिनेशंस होते हैं। इसमें आपके पास एक्सीडेंट के ऑप्शंस होते हैं, क्रिटिकल इलनेस राइडर्स के ऑप्शंस होते हैं। तो एंडाउमेंट प्रोडक्ट अगर, अगर हम बात करें तो एक पैकेज्ड प्रोडक्ट है जिसके अंदर हम फीचर्स इनबिल्ट होते हैं।
जी।
एज अ पॉलिसी होल्डर उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रीमियम भरने तक होती है। जिस दिन उसने उन्होंने प्रीमियम भर दिया उन्हें मालूम होता है कि अगर डेथ होती है तो इतना पैसे डेथ पे मिलेंगे या मैच्योरिटी पे इतने पैसे मिलेंगे, which is sum insured and bonus.
बिल्कुल।
बाद में कंपनी पैसों के कहाँ निवेश करती है वो कंट्रोल इन्वेस्टर के हाथ में नहीं होता है, लेकिन कंपनीज भी रेगुलेटेड है, आईआरडीए के क्लियर मैंडेट्स हैं कि वो पैसे कहाँ निवेश हो सकते हैं।
बिल्कुल।
85% लगभग आपके डेट में होने हैं, जिसमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर हो गया, बॉन्ड्स हो गए, रेटेड बॉन्ड्स हैं। सो उनका भी एक रेगुलेशन है और उसके रिटर्न्स जो आते हैं वो कॉमन पूल में आता है, जो बाद में पॉलिसी होल्डर को बोनस के रूप में दिया जाता है।
जी, जी, जी। तो ये तो बात हुई यहाँ पर एंडोमेंट प्लान की। यूलिप्स समझना चाहेंगे कार्तिक आपसे। यहाँ पर अक्सर हमने सुना है कि लोग यूलिप खरीद लेते हैं, Investment समझकर इंश्योरेंस में पैसा डालने की सलाह जो हम हमेशा कहते हैं कि आपको नहीं करना चाहिए, यूलिप में आके लोग फंस जाते हैं कई बार, बहुत ज़्यादा हाई प्रीमियम उन्हें भरना पड़ता है, बाद में निकलने की सोचते हैं। तो यूलिप्स किन कारणों में आपको खरीदनी चाहिए और कैसे उसका फायदा उठाया जाए?
देखिए, यूलिप्स में और इंडाउमेंट प्लान में फ़र्क सिर्फ ये है कि इंडाउमेंट प्लान में गवर्नमेंट आपको कहती है कि जो पैसा आपको मिलता है उसका कैसे आपको निवेश करना है, जबकि यूलिप प्लान्स में जो भी मैं प्रीमियम इंश्योरेंस कंपनी को देता हूँ वो इंश्योरेंस कंपनी को मैं खुद बताता हूँ कि मुझे किस टाइप का जोखिम लेना है, मुझे किस टाइप का Investment करना है, क्या मुझे पूरा पूरा अपना पैसा Market में लगाना है या पूरा पैसा मुझे बॉन्ड फंड में लगाना है, क्या करना है मुझे इस पैसे का। तो ये जो गाइडलाइंस होती है वो इस तरह से आपको फ्रीडम दी गई है कि आप चाहे उस तरह से उसको इस्तेमाल कीजिए। अब जब 10 साल पुरानी बात करें, जब ये शुरुआत हुई थी यूलिप्स की और ट्रेडिशनल प्लान्स की, तो करीब करीब इसके कमीशन सेम्स थे। अब ट्रेडिशनल प्लान्स में आपको दिखाई नहीं देता, पर यूलिप में आपको दिखाई देता है कि 25% 30% आपका पैसा कट गया है, यानी कि जो 100 रुपये आपने दिया उसमें से करीब 60-65 रुपया ही इन्वेस्ट हुआ है।
जी। बिल्कुल।
तो दिक्कत वहां पे होती है। और फिर अगर आपने पैसा शेयर बाजार में लगाया हो और शेयर बाजार ने जैसे कि आपको पता है 4-5 साल में ज्यादा परफॉर्मेंस नहीं दिया, तो इसलिए सबकी बहुत सारी निराशा है यूलिप के साथ।
बिल्कुल। हम्म।
बट अदरवाइज अगर यूलिप के चार्जेस बहुत ही कम हो, यानी कि म्यूचुअल फंड के कंपैरिजन में हो, या साल के डेढ़ दो परसेंट या सवा दो परसेंट का अगर वो चार्ज करें, तो यूलिप और म्यूचुअल फंड फिर एक लेवल पे आ सकता है और फिर उसका कंपैरिजन भी ठीक हो सकता है और उसमें आप इंश्योरेंस की भी एडेड बेनिफिट भी ले सकते हैं।
बिल्कुल।
तो as a concept of product ये एक अच्छा कॉन्सेप्ट है, पर ये प्रैक्टिकल इसलिए नहीं है क्योंकि उसके चार्जेस बहुत ज्यादा होते थे और अभी भी इतने चार्जेस ज्यादा हैं।
हम्म।
तो सीधी सीधी बात है कि सौ रुपये आपने लगाया, अगर वो Market में जा रहा है तो म्यूचुअल फंड के जरिए कीजिए।
बिल्कुल।
और दैट्स वाई हम कहते हैं कि इंश्योरेंस Investment को मिक्स में जी।
इंश्योरेंस में Investment नहीं करनी चाहिए। चलिए, ये तो बात हुई आपकी लाइफ इंश्योरेंस की, लेकिन आपकी हेल्थ इंश्योरेंस भी है बेहद जरूरी, जिस पर करेंगे चर्चा इस ब्रेक के बाद। एक बार फिर से आपका स्वागत है योर मनी दिवाली स्पेशल में। आज इस खास चर्चा में मेरे साथ हैं कार्तिक झवेरी और Harshvardhan Roongta. अक्सर हम ये सोचकर हेल्थ इंश्योरेंस नहीं लेते हैं कि हम स्वस्थ हैं तो हमें मेडिक्लेम की क्या ज़रूरत है, लेकिन मौजूदा समय में इलाज पर भारी भरकम खर्चों को देखते हुए हेल्थ इंश्योरेंस लेना ज़रूरी हो गया है ताकि ज़रूरत पड़ने पर पैसों के लिए इधर उधर ना भटकना पड़े। तो क्यों ज़रूरी है आपके लिए हेल्थ इंश्योरेंस, किस तरह की पॉलिसीज लेना होगा फ़ायदेमंद, इसी पर अब करते हैं चर्चा। तो सबसे पहले हर्ष बताएं कि हेल्थ इंश्योरेंस में क्या-क्या चीज़ें एक तो कवर होती हैं और किस-किस तरह के हेल्थ इंश्योरेंस हैं।
हेल्थ इंश्योरेंस कविता एक बहुत बड़ा ब्रॉड पर्सपेक्टिव है, उसमें चार तरह की पॉलिसीज होती हैं। पहली है जो मेडिक्लेम, वो हो गई आपकी हॉस्पिटल एक्सपेंसेस रीइंबर्समेंट पॉलिसी। जो आपके हॉस्पिटल में खर्चे होते हैं वो आपको रीइंबर्स किए जाते हैं based on the terms and conditions of the policy. दूसरी है critical illness. Critical illness has nothing to do with mediclaim. उसमें उनके जो टर्म्स हैं वो ये हैं कि अगर आपको कोई प्री डिफाइंड एलिमेंट्स, जो मेजर एलिमेंट्स होती हैं, हार्ट अटैक हो गया, बाईपास हो गया या किडनी फेलियर हो गए, ऐसे लिस्टेड एन आर एलिमेंट्स होती हैं, अगर आप उन उन एलिमेंट से डायग्नोज होते हैं and if you survive thirty days या सिक्सटी डेज, जो भी उनका वेटिंग पीरियड होता है, एक लमसम अमाउंट आपके हाथ में दे दिया जाता है। उसे आपके मेडिकल एक्सपेंसेस से कुछ लेना देना नहीं है। उसका पर्पस ये है कि आप अगर ये एलिमेंट्स आपके साथ आ, आप डायग्नोस होते हैं, आपकी अर्निंग कैपेसिटी कम होती है, कमाने की जो क्षमता है वो कम होती है, तो वही चीज़ को रिप्लेस किया जा रहा है।
हम्म।
तीसरी है सर्जरिकल बेनिफिट्स। ये बेसिकली है कि अगर अगेन प्री डिफाइंड एलिमेंट्स होती हैं जिनकी अगर सर्जरी आपको करनी पड़ती है तो कंपनीज एक लमसम अमाउंट आपको देती है to assist you in that surgery. ये भी मेडिक्लेम के खर्चों के ऊपर होती हैं। और फोर्थ एक है कि hospital daily cash benefit policies. ये है कि अगर आप जिस जितने दिन हॉस्पिटल में भर्ती होते हैं, काफ़ी मिसलेनियस एक्सपेंसेस होते हैं जो मेडिक्लेम कवर नहीं करते हैं, तो ये एक डेली फिक्स्ड अमाउंट आपको हर दिन का दिया जाता है for the number of days आप जितने दिन हॉस्पिटल में भर्ती होते हैं।
जी।
सो ये तो ब्रॉडर तरीके हो गए। कई पॉलिसीज आपको मिलेंगी जिनमें दो कंबाइंड होते हैं फीचर्स, लेकिन जो हम बात कर रहे हैं अभी है वो है मेडिक्लेम की, which is hospital expenses reimbursement policy.
हम्म। जी।
इसमें आपको अलग अलग तरीके के मिलेंगी, जो है इंडिविजुअल मेडिक्लेम पॉलिसी, आप family floater as a word सुनते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
सो, ये दो अलग फीचर्स हैं जो uh, एक इंसान को अपनी ज़रूरत के हिसाब से चूज करनी चाहिए।
हम्म। इसी को इलेबोरेट करते हुए कार्तिक समझना चाहेंगे कि इंडिविजुअल पॉलिसीज और ग्रुप पॉलिसीज में क्या फ़र्क होता है और कैसे इनको लेना चाहिए।
देखिए, पहले ग्रुप की बात करते हैं। वो इसलिए कि ग्रुप पॉलिसीज कुछ इस प्रकार की होती है कि जो आप डायरेक्टली नहीं खरीद सकते। यदि आप किसी कंपनी में काम आ, काम कर रहे हैं या आप किसी फैक्ट्री में काम एम्प्लॉयड है, तो आपके जो बाकी अन्य कलीग्स है उनके भी सर्कमस्टेंसेस करीब करीब आपके जैसे ही हैं। तो इसीलिए जो हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी है वो डायरेक्टली जाके आपके एम्प्लॉयर को ये पॉलिसी बेचती है और एम्प्लॉयर जो है वो सारे अपने एम्प्लॉयज़ को इसमें शामिल करती है। ऐसा ही चीज़ एसोसिएशन के साथ भी हो सकता है। तो ऐसे जो भी जिसको कहते हैं होमोजीनियस ग्रुप, तो इस प्रकार का कोई अगर ग्रुप होता है तो वहाँ पे आपको ग्रुप पॉलिसी मिलेगी, पर आपको खुद तो इंडिविजुअल पॉलिसी लेनी होती है। और जैसे कि मैं you know हर्ष भी बता रहे थे, आप हॉस्पिटलाइजेशन रीइंबर्समेंट यानी कि मेडिक्लेम टाइप की पॉलिसीज लीजिए। उसमें इस समय फ्लोटर पॉलिसीज कुछ सालों से काफ़ी प्रख्यात हुई है। तो ये जो फ्लोटर पॉलिसी है वो कुछ इस प्रकार से चलती है कि अगर आपके फैमिली में तीन या चार लोग हैं, तीनों चारों का इंश्योरेंस एक ही पॉलिसी करती है, यानी कि अगर किसी ने ज़्यादा क्लेम कर लिया, किसी ने कम क्लेम कर लिया, तो भी ये जो टोटल लिमिट होती है वो टोटल लिमिट सबके काम आ सकती है। तो इस प्रकार की जो फ्लोटर पॉलिसीज़ है वो मेरे ख्याल से सबसे अच्छी रहती हैं आज की तारीख में। वो लगभग सारी कंपनीज के ये फ्लोटर पॉलिसीज मोर और लेस सारे फीचर्स कवर कर लेती है, थोड़ा सा प्लस माइनस होता है। मुख्य बात यह है कि सस्ता यानी कि अच्छा ये हेल्थ इंश्योरेंस में नहीं चलता, क्योंकि हेल्थ इंश्योरेंस में आपको दे
बिल्कुल बिल्कुल, इसीलिए क्या क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए हर्ष हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से पहले?
आप पहले तो देखिए कि कंपनी, जिस कंपनी से आप पॉलिसी ले रहे हैं उनका ये कैशलेस नेटवर्क कैसा है, क्योंकि कई बार ऐसे होते हैं कि खर्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, पॉलिसी होल्डर अगर अपनी जेब से पहले दें और रीइंबर्समेंट लें, वो फाइनेंशियल बर्डन कहीं से वो अरेंज करना रहता है। तो अगर आप कोई कंपनी के नेटवर्क हॉस्पिटल से अगर ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो cashless payment insurance company hospital को डायरेक्ट करती है।
जी
सो आप एक वो लिस्ट जरूर देख लें। दूसरी देखिए प्रीमियम आप कंपेयर करिए, फीचर्स कंपेयर करिए कि कई बार छोटी मोटी एलिमेंट्स अगर एक कंपनी एक्सक्लूड करती है जो दूसरी नहीं करती हैं। एक उदाहरण के तौर पे आप आपको बता दूं कि कई कंपनीज होती हैं जो सब लिमिट्स होती हैं पॉलिसी के अंदर कि आपके जो रूम रेंट्स हैं वो वन परसेंट ऑफ सम इंश्योर्ड तक लिमिट होती हैं।
जी
दूसरी कंपनीज हैं जिसमें ये लिमिट्स नहीं हैं। सो, थोड़े एक दो फीचर्स आपको जरूर देखने होंगे, हॉस्पिटल नेटवर्क देखिए और कंपनी की रेपुटेशन देखिए। ये तीन चीज अगर आप देखें तो it is easier for you to decide which company to buy.
बिल्कुल बिल्कुल, तो यानी लाइफ के साथ साथ हेल्थ इंश्योरेंस लेना भी बेहद ज़रूरी है। लेकिन फिलहाल वक्त है ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम चर्चा करेंगे होम इंश्योरेंस और ऑटो इंश्योरेंस पर। आप बने रहिए हमारे साथ। एक बार फिर से स्वागत है आपका योर मनी दिवाली स्पेशल में। आज इस खास चर्चा मेरे साथ हैं कार्तिक झवेरी और Harshvardhan Roongta. घर खरीदना किसी सपने के पूरा होने से कम नहीं होता। जब हम अपनी लगभग सारी बचत का इस्तेमाल घर खरीदने में कर सकते हैं तो जाहिर है इसकी सुरक्षा सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए और घर की सुरक्षा के लिए सबसे अहम भूमिका होती है होम इंश्योरेंस की। तो कार्तिक, सबसे पहले होम इंश्योरेंस कितना जरूरी है समझना चाहेंगे। अक्सर लोगों को पता भी नहीं होता होम इंश्योरेंस के बारे में, तो कैसे इसे लिया जाए और क्या-क्या बातें ध्यान में रखी जाए होम इंश्योरेंस लेने से पहले?
जी।
देखिए, होम इंश्योरेंस कुछ ऐसी चीज़ है जो as as a requirement compulsory नहीं है, एक ऑप्शनल चीज़ है, मगर ये अच्छी चीज़ है क्योंकि ये सारे जो आपके घर का जो सामान है, ग्लासेस है, टेलीविजन है, रेफ्रिजरेटर्स है, जितने भी आपके वाइट गुड्स वगैरह हैं वो सारे इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। तो ये वाइट गुड्स अपने आप में भी एक वारंटी के साथ आते हैं, पर अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप ये इंश्योरेंस पॉलिसीज़ के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे इंश्योरेंस और जो जो मॉर्गेज लेंडर्स होते हैं जो आपको होम लोन्स देते हैं, वो वो सारे लोग आपको इस टाइप का इंश्योरेंस लेने के लिए you know insist करते हैं। साथ ही साथ बहुत बहुत सारे लोग इसको कंफ्यूज कर देते हैं बिल्डिंग इंश्योरेंस में, तो वो बिल्डिंग फायर, वो तो जो बिल्डिंग लेगी वो अलग बात है, आप जिसे फोकस करना है ये एक टाइप का अपने अपने घर के अंदर जो सामान है वो उसके लिए, इसका प्रीमियम भी बहुत छोटा होता है और आप इसको एक साथ में दस साल की टाइप की भी पॉलिसीज ले सकती हैं। तो ये बहुत ही मामूली से होती है, बहुत ही कम इसका प्रीमियम होता है, पर इसका फायदा आपको लॉन्ग टर्म में अगर आपको पूरा पूरा एसेट नहीं मिलता है तो कुछ ना कुछ तो उसमें से आपको वैल्यू मिल ही जाता है। तो ये एक अच्छा आइडिया है जो आपको इंप्लीमेंट करना चाहिए।
ऑटो इंश्योरेंस यहाँ समझना चाहेंगे हर्ष आपसे, खासतौर से अगर फेस्टिव सीजन को ध्यान में रखा जाए तो कई तरह के ऑफर्स आ रहे हैं, कंपनियां फ्री इंश्योरेंस के ऑफर भी दे रही हैं, तो कैसे इसका फायदा उठाया जाए समझदारी से?
पहली बात, मोटर इंश्योरेंस अगर थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की बात करें वो मैंडेटरी है as per motor vehicles act.
बिल्कुल।
अभी देखा जाए कि हम कॉम्प्रिहेंसिव लेते हैं कि ओन डैमेज इंक्लूड होता है कि अगर थर्ड पार्टीज अगर आपकी वजह से, आपकी गलती की वजह से या ना आपकी गलती नहीं की वजह से आपका कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो सामने आपकी लाइबिलिटी होती है, वो आपकी इंश्योरेंस कंपनी बेयर करती है। जो ओन डैमेज की बात होती है, आपकी गाड़ी को नुकसान हो रहा है तो उसका जो रिपेयरिंग कॉस्ट है या रिप्लेसमेंट कॉस्ट है वो इंश्योरेंस कंपनी अपनी पॉलिसी में कवर करती है। अब ये आग अगर आप अपने डीलर के साथ अगर ले रहे हैं, सो अगर फ्री देखिए कुछ भी नहीं होता, ये विच इज़ वेरी क्लियर. सिर्फ ये समझना है कि जो पॉलिसीज हैं उनमें अलग अलग फीचर्स होते हैं। एक है बेसिक ओन डैमेज जिसमें डिप्रिसिएशन कवर नहीं होता है, और ये दूसरी टाइप की पॉलिसी है जो जीरो डेप होता है, मतलब अगर कोई नुकसान होता है तो डिप्रिसिएशन का खर्चा नहीं काटा जाता।
जी।
तो अगर कुछ भी फ्री मिल रहा है आपको हंड्रेड परसेंट आपको जीरो डेप पॉलिसी नहीं मिलती है। सो, आप ये you know offers के जरिए अगर आप ले रहे हैं तो शायद आपका बाद में नुकसान हो सकता है।
जैसे कि
आप अगर जीरो डेप पॉलिसी लेना चाहते हैं लेकिन आप फ्री के चक्कर में आपने नॉर्मल पॉलिसी ले ली, अगर आपकी गाड़ी का बम्पर टूट जाता है जिसका खर्चा अगर बीस हजार रुपया है, सो डेप्रिसिएशन प्लास्टिक पार्ट्स पे फिफ्टी परसेंट है, सो आपको जो रीइंबर्समेंट मिलेगा वो मिलेगा टेन टेन थाउजेंड रुपीज़।
बिल्कुल।
सो उस समय आप ये सोचेंगे कि अगर मैंने खुद पॉलिसी लेती, मैं मैं लिया होता तो मैंने जीरो डेप्रिसिएशन पॉलिसी लेती तो पूरा बीस हज़ार रुपये रीइंबर्समेंट मिलता।
जी।
सो फ्री के चक्कर में आप पॉलिसी के फीचर्स को निगलेक्ट नहीं कर सकते। आप फीचर्स कंपेयर करिए, किसी कंसल्टेंट जो आपके इंश्योरेंस एडवाइजर रहे हैं आप उनके साथ कंपेयर करिए कि दूसरी पॉलिसीज कंपेरेबल कितना है, और अगर फायदा आप डीलर से डिस्काउंट ले लीजिए, उनसे कहिए कि मुझे डिस्काउंट दीजिए, मैं फ्री इंश्योरेंस नहीं चाहिए।
जी। तो यानी जांच परख कर ही आपको इस तरह की इंश्योरेंस पॉलिसीज लेनी चाहिए।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
तो चलिए, इंश्योरेंस के तमाम गुरु मंत्र देने के लिए आज आप दोनों का ही बहुत बहुत शुक्रिया। Your money Diwali special में आज के लिए इतना ही, लेकिन कल हम चर्चा करेंगे लोन पर। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।